नमस्कार दोस्तों, cancer train सुनने में काफ़ी अटपटा लग रहा है, पर भारत के एक काफ़ी प्रगतिशील इलाके में जो कृषि में काफ़ी आगे है, वहाँ पे एक train चलती है जिसका नाम है cancer train. काफ़ी सारे अखबारों में, काफ़ी सारी डॉक्यूमेंट्रीज में, इवन कुछ बॉलीवुड मूवीज़ में भी इसका मेंशन हो चुका है। पर फिर भी आज ये cancer train यहाँ चलती है और बहुत सारे लोगों को Punjab और Rajasthan के नॉर्दर्न डिस्ट्रिक्ट से बीकानेर लेके आती है, जहाँ पे एक cancer हॉस्पिटल है। तो आइए जानते हैं डिटेल में इस इश्यू के बारे में। Punjab के मालवा रीजन, जो कि बठिंडा, अबोहर, मोगा, फिरोजपुर, ये जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, और Rajasthan के जो नॉर्दर्न डिस्ट्रिक्ट्स हैं, श्री गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर, जो खेती के लिए काफ़ी फेमस हैं। इवन श्री गंगानगर और हनुमानगढ़ तो फूड बाउल भी जाने जाते हैं Rajasthan के, और बठिंडा का जो रीजन है वो भी खेती के लिए काफ़ी फेमस है, काफ़ी लश ग्रीन एरिया है due to the waters of Sutlej and Beas river, और एक बहुत ही इंटीग्रेटेड कैनाल सिस्टम है यहाँ पे। इस इलाके में एक train चलती है जो बठिंडा से बीकानेर जाती है। अब बीकानेर में Acharya Tulsi regional cancer treatment research institute है, और ये गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट है जहाँ पे इस इलाके के सब लोग cancer का इलाज कराने आते हैं। तो आप सोच रहे होंगे कि हर इलाके में cancer के मरीज होते होंगे, पर इसी train का नाम cancer train क्यों है? तो इस इलाके में जो नंबर ऑफ cancer पेशेंट्स हैं वो बहुत हाई है। हर साल मोर देन 10-15,000 केसेस सिर्फ बीकानेर के हॉस्पिटल में रजिस्टर होते हैं। डेली 175 से 200 पासेस इशू होते हैं ताकि ये लोग इस train में कुछ अनुदान के साथ, कुछ फ्री सर्विसेज के साथ ट्रैवल कर सकें। और बठिंडा से जो छोटे-छोटे गांव हैं इस इलाके के, वहाँ से लोग ट्रैवल करते हुए बीकानेर पहुँचते हैं और अपना इलाज करवाते हैं। अब सवाल ये उठता है कि इसी इलाके में इतने cancer के मरीज क्यों हैं? तो इसके मुख्य दो कारण हैं। 1960s के बाद जब से ग्रीन रेवोल्यूशन शुरू हुआ तो pesticides और इंसेक्टिसाइड्स का जो यूज़ है वो यहाँ पे दिन दोगुनी रात चौगुनी बढ़ता गया। लोगों ने इतना हाई अमाउंट में यहाँ पे pesticides यूज़ किया है। इवन अभी भी मैं जो देखता हूँ हमारे आसपास के खेतों में छोटी-छोटी चीज़ों के लिए पेस्टिसाइड यूज़ होता है। छोटे से घास को जलाने के लिए pesticides आते हैं जिनका नाम होता है छटपट, झटपट और बहुत ही अजीबो-गरीब नाम। और बहुत सारी केमिकल और इंडस्ट्रीज जो हैं, पेस्टिसाइड इंडस्ट्रीज हैं, इस अलग-अलग तरह के प्रोडक्ट्स को बनाती रहती है। इस इलाके में पर हेक्टेयर 0.74 केजी पेस्टिसाइड यूज़ होता है पर हेक्टेयर, जो नेशनल एवरेज से काफ़ी ऊपर है। यहाँ की जो मेन क्रॉप है, जो कॉटन है, उसमें seven to eight times pesticide किया जाता है। तो ये एक मुख्य कारण माना गया है कि ये जो पेस्टिसाइड है, जिसको लोग बिना किसी प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट के, बिना किसी गियर के, बिना किसी मास्क के यूज़ करते हैं, उसकी वजह से जो हैवी मेटल्स हैं या जो कार्सिनोजेनिक केमिकल्स हैं, इनके सिस्टम में जाते हैं और ये पेस्टिसाइड हैं, ये हमारे फूड साइकिल में भी एंटर करते हैं, जिससे यहाँ पे Cancer के मरीज ज़्यादा हैं। अब मैं दूसरा मेजर कारण के बारे में बात करूंगा जो अभी काफ़ी हाल में काफ़ी उठा है और हर अखबार में रोज़ उसके बारे में आ रहा है। तो इस इलाके में कैनाल सिस्टम बहुत स्ट्रॉन्ग है, यहाँ पे काफ़ी सारी कैनाल्स हैं। इवन india की सबसे बड़ी कैनाल लेंथ में, जो कि इंदिरा गांधी कैनाल है, वो इसी इलाके में है, जो सतलज रिवर से निकलती है और बाड़मेर तक जाती है। तो वो बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट Rajasthan के कवर करती है। अब Rajasthan जो है उसके एक मेजर जो वेस्टर्न रीजन की, जो थर्ड रीजन की जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, वो दो कैनाल्स पे डिपेंड करते हैं, इरिगेशन के पानी के लिए और इवन पीने के पानी के लिए भी। और Punjab के भी जो बेल्ट के मालवा रीजन के गांव हैं या शहर हैं, जैसे कि अबोहर, बठिंडा और मोगा, फिरोजपुर, ये सतलज और ब्यास नदी के पानी पे डिपेंड करते हैं, जहाँ से बहुत सारी कैनाल्स निकलती हैं और ये कैनाल्स फर्दर छोटे-छोटे गांवों में इरिगेशन के लिए पानी देती हैं और पीने का पानी मुहैया कराती हैं। अब इन कैनाल्स में प्रॉब्लम ये है कि बहुत सारा pesticides, बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ का वेस्ट लुधियाना और अदर इंडस्ट्रियल एरिया से डाला जाता है। लुधियाना में एक नाला है जिसका नाम है बूढ़ा नाला, एंड इसको बलबीर सिंह सीचेवाला ने 160 किलोमीटर की लेंथ में क्लीन किया था किसी टाइम पे। और इस नाले में बहुत सारी टैनरीज, जो लेदर इंडस्ट्रीज़ हैं, बहुत सारी बाइसाइकिल इंडस्ट्रीज़ हैं, बहुत सारी टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ हैं या बहुत सारी केमिकल इंडस्ट्रीज़ हैं, उनका वेस्ट डाला जाता है और वो बह के फिर सतलज रिवर में आगे आता है। तो बलबीर सिंह जी ने इसको क्लीन किया था किसी टाइम पे और उसके लिए इनको पद्मश्री भी मिला। पर ये इशू इशू से सॉल्व नहीं हुआ। इस सतलज का जो पानी है जो पॉल्यूटेड है, जिसमें ये बहुत ही carcinogenic केमिकल्स डाले जाते हैं, इवन बहुत सारी जो स्टडीज़ हुई हैं, अगर मैं आप स्क्रीन पे यहाँ देखेंगे, जो कि Punjab के बहुत सारे कॉलेजेस ने और बहुत सारे रिसर्च इंस्टीट्यूट्स ने की है, वो ये बताती हैं कि जो ये पानी है बूढ़ा नाला का और इवन बहुत सारी केमिकल इंडस्ट्रीज़ का जो पानी है, उसमें कैडमियम, मरकरी, निकल, सेलेनियम और बहुत से हैवी मेटल्स पाए गए हैं। इवन कुछ इलाकों में इतने हैवी मेटल्स पाए गए हैं जो सेफ लिमिट से काफ़ी ऊपर हैं। इवन फूड प्रोडक्ट्स में भी जो वेजिटेबल और जो फ्रूट्स आ रहे हैं मार्केट में, उनमें भी इनके ट्रेसेस पाए गए हैं जो फाइनली हमारे इकोसिस्टम में एंटर करते हैं।
तो सब सतलज और ब्यास का पानी इन कैनाल्स के थ्रू इन डिस्ट्रिक्ट में फर्दर श्री गंगानगर, जो कि मेरे घर के पास में यहाँ कैनाल है, गंग नहर, जिसको 1927 में बनाया गया था महाराजा गंगा सिंह ने इरिगेशन और पीने के पानी के लिए, जो बहुत सारे गाँवों में आगे जाती है। और इंदिरा गांधी कैनाल सिस्टम जो श्री गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, बीकानेर, जोधपुर, जैसलमेर और बाड़मेर, इतने डिस्ट्रिक्ट्स में पीने और इरिगेशन का पानी मुहैया कराती है, उसमें ये गंदा पानी डाला जाता है। बहुत सारी न्यूज़पेपर में इस चीज़ का मेंशन हो रहा है कि ये जो काला पानी है ये काफ़ी सालों से आ रहा है और यही पानी इसके किनारे पे रहने वाले गांव वाले इसको यूज़ कर रहे हैं, वो इसी पानी को पी रहे हैं, इसी की वजह से उन्हें कैंसर हो रहा है। सोचने वाली बात तो ये है कि ये मुद्दा 1995 से न्यूज़ में है, इसके ऊपर रिसर्च 1995 से हो चुकी है। एक मूवी इरादा जो 2017 में मरी थी, बठिंडा में जो ग्राउंड water भी जो इससे पोल्यूट हो चुका है, जिससे लोगों को कैंसर हो रहा है, उसके बाद भी कोई कार्रवाई नहीं की गई। बहुत सारे लोकल लोग कभी कभार कुछ आवाज़ उठाते हैं, पर जो गवर्नमेंट की चुप्पी है, जो उनका कोई एक्शन नहीं लेने का जो रवैया है, उससे जो फाइनल नुकसान हो रहा है हेल्थ का, जो हालांकि जिसका कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, वो सामने दिख रहा है। Even my own grandfather died due to cancer, okay, and a lot of people in this region have witnessed a lot of people dying of cancer. Cancer ही एक बड़ा रोग नहीं है, उसके अलावा बहुत सारे बच्चे abnormalities के साथ पैदा होते हैं। बहुत सारे बच्चों को किसी न किसी का तरह का न्यूरोलॉजिकल इफेक्ट रहता है या किसी न किसी शरीर में उनको कोई इशू रहता है। इतने बड़े लेवल पे कोई अगर इन्वायरमेंटल इफेक्ट है, और सिंस हमारी सुप्रीम कोर्ट मेंशन कर चुकी है कि आर्टिकल 21 के अंदर एक safe access to drinking water एक राइट, ह्यूमन राइट के अंडर आता है, तो फिर क्यों फेल हो रही है गवर्नमेंट इन मुद्दों को उठाने के लिए? जो काला पानी है वो जो यहाँ पे आ रहा है वो फाइनली हमारी इरिगेशन से क्रॉप्स में भी जा रहा है, लोग उनको पी भी रहे हैं, water वर्क्स में भी जा रहे हैं। बहुत सारे लोगों को एक्सेस नहीं है drinking water का थ्रू water वर्क्स जो क्लीन होके आए। And if this continues, this kind of attitude from the government, from the industries in Punjab continues, then this region is going to be impacted hugely. यहाँ के लोग, यहाँ के बच्चे, यहाँ की आने वाली फ्यूचर जनरेशंस काफ़ी इंपैक्ट होगी इस रवैये से। I wish this brought, this is brought, uh, to the Ministry of Environment and Forest, and this is brought up to the central government, even to the Punjab government, which is a Congress government, and Rajasthan government, this is a Congress government itself.
It's not a political issue, it's an environmental issue, and this has to be addressed by any party ruling. Even the central government has to make sure that they make these government answerable to that why is this still happening, why the canals in India, why the rivers in India are still polluted, and we are not taking any step. Moving out campaigns, moving out just void promises will not help people. खाली खोखले वादे और प्रोमिसेस लोगों को हेल्प नहीं करेंगे। We request you to raise this issue that the canals which are flowing right away in our neighborhood should be clean. The water which we receive to drink should be clean, and we should have access to good water. Thank you very much. I hope you share this video, you raise this issue. Please write to your authority, write to the collectorate, write to the state government, write to the central government. I will try to come up with a petition soon, and let's hope that we come up with something concrete to pressurize this government to take action. Thank you very much.